Russo-Japan War 1905, How Japan Defeated the Mighty Russia. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, ट्वेंटियथ सेंचुरी कई बड़े और छोटे वॉर्स का साक्षी रहा है, फिर चाहे वो दो वर्ल्ड वॉर्स हों या फिर छोटे मोटे रीजनल वॉर्स। इंटरनेशनल स्केल पर हुए वॉर्स ने समय समय पर बैलेंस ऑफ पावर को शिफ्ट किया है, जहां किसी एक पावर का डाउनफॉल हुआ और दूसरे का राइज। ऐसा ही एक वॉर 1904-105 में एम्पायर ऑफ Japan और russian एम्पायर के बीच हुआ था, जिसमें Japan ने russia को लैंड और सी दोनों फ्रंट्स में बुरी तरह से डिफीट किया। ये वॉर आज वेस्टर्न कंट्रीज में बहुत प्रसिद्ध नहीं है, जैसे कोरियन और वियतनाम वॉर थे, लेकिन इस वॉर के इंपॉर्टेंस को अंडर एस्टिमेट नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ये पहला मॉडर्न वॉर था जिसमें एक छोटे एशियन देश ने एक टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड और पावरफुल यूरोपियन पावर को डिफीट किया था। ये वॉर इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि इसने वेस्टर्न पावर्स की उस कल्चरल हेजेमनी को भी चैलेंज किया जिसके तहत उन्होंने पूरी दुनिया में अपने डोमिनेंस को जस्टिफाई किया था। व्हाइट मैन्स बर्डन जैसी अनसाइंटिफिक थियरीज इसी कल्चरल हेजेमनी का नतीजा थी, जिनके तहत वेस्टर्न पावर्स ने ईस्टर्न पावर्स को बारबेरिक और अनकल्चर्ड बताकर उन्हें कॉलोनाइज करने की कोशिश की। ऐसी थियरीज ने कहीं ना कहीं एशियन देशों के खिलाफ एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी छेड़ा था, जिसके तहत वहां के लोग खुद को इंफीरियर समझने लगे थे। लेकिन Japan द्वारा russia को डिफीट करना एक ऐसा एग्जाम्पल बना जिसने पूरे एशिया में चल रहे एंटी कॉलोनियल स्ट्रगल्स को और मजबूत बनाया और वहां के लोगों को एक कॉन्फिडेंस दिया, क्योंकि इस वॉर ने कहीं ना कहीं वेस्टर्न सुपीरियॉरिटी के मिथ को बर्स्ट किया था। हमारी आज की कहानी इसी वॉर की है। आज हम देखेंगे कि इस वॉर के क्या इंटरनेशनल कॉन्सिक्वेंसेस थे और इस कॉन्फ्लिक्ट ने World History को किन मायनों में इंपैक्ट किया। सबसे पहले देखते हैं कि इस कॉन्फ्लिक्ट के क्या कारण थे। चलिए शुरू करते हैं। Causes of war. दोस्तों, russia और Japan के बीच इस कॉन्फ्लिक्ट के शुरू होने के पीछे कुछ स्ट्रेटेजिक इश्यूज थे और साथ ही कुछ इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट और पर्सनल फैक्टर्स भी थे। Russia के एक्सपेंशनिज्म और Japan की रैपिड मिलिट्री ग्रोथ के कारण दोनों पावर्स के बीच ईस्ट एशिया में मिलिट्री, पॉलिटिकल और कमर्शियल इंटरेस्ट्स को लेकर संघर्ष शुरू हुए। दोनों कंट्रीज ने कोरिया और मंचूरिया पर अपनी टेरिटोरियल क्लेम्स किए।
दोस्तों, मंचूरिया आज के नॉर्थ ईस्ट चाइना का एक रीजन है। उस समय यह रीजन का कुछ भाग russia में था और कुछ चाइना में। russia किसी भी हालत में इस रीजन में एक आइस फ्री पोर्ट चाहता था, जो उसे पैसिफिक ओशन का एक्सेस प्रोवाइड करता। अभी तक उनके पास इस पर्पस के लिए व्लादिवोस्टॉक था, लेकिन पहली समस्या यह थी कि यह पोर्ट साल में तीन महीने फ्रोजन रहता था और दूसरी ये कि यह पोर्ट जापानीज सी में था, जिसके कारण Japan russian फ्लीट पर नजर रख रहा था। दोस्तों, आइए इस पोर्ट इशू के बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। Historical perspective of issue. दोस्तों, 1891 में russia के एम्परर जार अलेक्जेंडर द थर्ड ने अपने बेटे जार निकोलस द सेकंड को ट्रांस साइबेरियन रेलवे बनाने का ऑर्डर दिया। ये रेलवे मॉस्को से व्लादिवोस्टॉक तक चलने वाली थी और लगभग 9000 किलोमीटर लंबी थी। इस रेल लाइन का कुछ हिस्सा चाइनीज टेरिटरी से होकर गुजरता था। इसके लिए 1896 में रशियंस ने चाइना के साथ एक ट्रीटी साइन की, जिसके मुताबिक रशियंस चाइनीज मंचूरिया से बिना किसी प्रॉब्लम के पास हो सकते थे। 1898 में रशियंस एक और टेरिटरी लियाओतुंग पेनिनसुला को लीज पर लेने में सफल रहे। यह पेनिनसुला मंचूरिया का ही हिस्सा था। इस पेनिनसुला में पोर्ट आर्थर भी था। पोर्ट आर्थर एक आइस फ्री पोर्ट था और येलो सी से डायरेक्टली कनेक्टेड था। रशियंस को यही चाहिए था, लेकिन Japan को russia के इस ईस्टवर्ड एक्सपेंशन से प्रॉब्लम थी। कुछ साल पहले 1894-95 में हुए फर्स्ट साइनो जापानीज वॉर में Japan ने कोरिया में चाइनीज पावर को एलिमिनेट करके लियाओतुंग पेनिनसुला पर कब्जा कर लिया। पर जर्मनी और फ्रांस के साथ मिलकर russia ने जापानीज एम्परर को प्रेशराइज किया पेनिनसुला गिव अप करने के लिए, जिसके चलते 1895 में ट्रीटी ऑफ शिमोनोसेकी साइन की गई। इस ट्रीटी के मुताबिक Japan ने कुछ पैसों के बदले पेनिनसुला चाइना को रिटर्न कर दिया, लेकिन तीन साल बाद जब रशियंस ने लीज पर इस पोर्ट को ले लिया तो ये Japan को एक्सेप्टेबल नहीं था। इसके अलावा और भी कई फैक्टर्स थे जिनके कारण russia और Japan के बीच टेंशन बढ़ रही थी। जैसे इस पीरियड में Japan मेजर मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस से गुजर रहा था। जरा सोचिए कि सिर्फ 1875 से 1902 के बीच Japan का फॉरेन ट्रेड 12 गुना बढ़ चुका था। इस दौरान कोरिया और मंचूरिया Japan के लिए इंपॉर्टेंट मार्केट्स बन चुके थे। इसके अलावा बाकी सभी मॉडर्न कंट्रीज की तरह russia और Japan भी आर्म्स रेस में लगे हुए थे। Japan ने कई सारी ब्रिटिश वॉरशिप्स खरीदी और 1902 में ग्रेट ब्रिटेन के साथ अलायंस भी किया। इस अलायंस के चलते दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे को किसी भी तरह की कॉन्फ्लिक्ट में सपोर्ट करने का वादा किया। यह अलायंस Japan के लिए फायदेमंद था, क्योंकि अब अगर Japan और russia के बीच कॉन्फ्लिक्ट होता तो यूरोप की कोई भी कंट्री russia का साथ नहीं दे पाती।
ऐसा इसलिए क्योंकि सभी यूरोपियन कंट्रीज ब्रिटेन की एलाइज ही थीं और ब्रिटेन ने japan की मदद करने का वादा किया था। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि वॉर शुरू कैसे हुआ। How war started. दोस्तों, 1902 और 1903 में russia ने मंचूरिया में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा लिया। japan के लिए यह बात अब फ्रस्ट्रेशन बन चुकी थी। जनवरी 13, 1904 को japan ने russia के सामने एक टेरिटोरियल प्रपोजल रखा। japan ने कहा कि मंचूरिया अगर russia के इन्फ्लुएंस में रहेगा तो कोरिया पर इन्फ्लुएंस सिर्फ japan का होना चाहिए। russia ने इस प्रपोजल पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। जब सारे नेगोशिएशंस रुक गए तब 8 और 9 फरवरी 1904 की रात जापानीज डिस्ट्रॉयर्स ने पोर्ट आर्थर और चेमुल्पो जो कोरिया में है वहाँ खड़े russian वॉरशिप्स पर एक सरप्राइज अटैक किया और 10 फरवरी को japan ने वॉर डिक्लेयर कर दिया और इस तरह दोनों पावर्स के बीच वॉर स्टार्ट हुआ। दोस्तों, अब नजर डालते हैं वॉर के इंपॉर्टेंट इवेंट्स और टाइमलाइन पर। Timeline of war. जैसा कि हमने बताया कि japan ने russian शिप्स पर एक सरप्राइज अटैक किया। यह अटैक russia के लिए डिजास्ट्रस साबित हुआ। इस अटैक से पोर्ट japan के हाथ में तो नहीं आया, लेकिन russian स्क्वाड्रन को उन्होंने पोर्ट में ही घेर लिया। अप्रैल मई 1904 में हुई बैटल ऑफ यालू रिवर इस वॉर की पहली मेजर बैटल थी जिसको japan ने जीता। मई 1904 में जापानीज आर्मी ने लियाओडोंग पेनिनसुला में लैंड किया। पोर्ट आर्थर से 90 किलोमीटर दूर लगभग अड़तीस हजार मेन के साथ जापानीज आर्मी इकट्ठी हुई और नानशान हिल्स पर हुई बैटल ऑफ नानशान में japan की फिर से विक्ट्री हुई। इस बैटल में रशियंस को एक कमर्शियल पोर्ट डालनी को छोड़कर भागना पड़ा। अब सिर्फ पोर्ट आर्थर पर russian आर्मी बची हुई थी। इसके बाद पोर्ट आर्थर को japan ने सीज कर लिया। कई महीनों तक सीज चलने के बाद रशियंस बुरी तरह फंस चुके थे। फूड और मेडिसिन के अभाव में russian कैंप्स में बीमारियाँ फैलने लगी। इस सीज से बाहर निकलने के लिए रशियंस ने येलो सी के रास्ते बाहर निकलने की प्लानिंग शुरू की। दोस्तों, अभी तक हमने सिर्फ लैंड बैटल्स की बात की थी। इस वॉर में सी में भी कई बैटल्स हुई। आइए जानते हैं उनके बारे में। जैसा कि हमने बताया कि russian स्क्वाड्रन पोर्ट आर्थर में फंस चुके थे। यहाँ से निकलने के लिए उन्होंने येलो सी के रास्ते व्लादिवोस्तोक भागने का प्लान बनाया और इसी समय इस वॉर की सबसे पहली मेजर नेवल बैटल हुई, बैटल ऑफ येलो सी। दोनों एनिमीज ने एक दूसरे पर हैवी मोर्टार शेल्स की बॉम्बिंग्स की। इस बैटल में कोई भी russian शिप व्लादिवोस्तोक पहुँचने में सफल नहीं रही। कुछ डूब गई और कुछ को कैप्चर कर लिया गया। बाकी बची शिप्स को पोर्ट आर्थर वापस जाने पर मजबूर कर दिया गया और वहाँ पर वो फिर से फंस गए। धीरे धीरे दिसंबर 1904 तक सिर्फ एक russian बैटलशिप को छोड़कर बाकी सब जापानीज शेलिंग का शिकार हुई। इस वॉर का लास्ट लार्ज स्केल एनकाउंटर था बैटल ऑफ सुशिमा।
इस वॉर में russia की सेकेंड पैसिफिक स्क्वाड्रन को बाल्टिक से बुलाया गया था। यह एक नई स्क्वाड्रन थी। जब तक वो japan पहुँची तब तक उसको फ्यूलिंग, म्यूटनी और ट्रॉपिकल डिजीज जैसी समस्याएँ घेर चुकी थी। जापानीज ने बड़ी ही आसानी से इसको डिफीट किया और एडमिरल को बंदी बना लिया। हजारों रशियंस की इसमें या तो डेथ हुई या उनको प्रिजनर बना लिया गया, जबकि japan की तरफ से कैजुअलिटीज काफी कम थीं। दोस्तों, ये battle of Tsushima decisive battle साबित हुई और वॉर में japan की विक्ट्री हुई, जिसके बाद दोनों कंट्रीज के बीच पीस सेटलमेंट हुआ और इसको ट्रीटी ऑफ पोर्ट्समथ बोला गया। आइए जानते हैं क्या थी इस ट्रीटी के टर्म्स। ट्रीटी ऑफ पोर्ट्समथ। दोस्तों, japan ने विक्ट्री तो हासिल की, लेकिन जापानीज फोर्सेस एग्जॉस्ट हो चुकी थी। japan की इकोनॉमी को भी एक बड़ा झटका लगा था। russia और एनफोर्समेंट्स भेज सकता था, लेकिन russia के एम्परर russia में चल रही डोमेस्टिक अनरेस्ट से जूझ रहे थे। इसी कारण दोनों पार्टीज ने अगस्त 1905 में पीस नेगोशिएशंस शुरू किए और सितंबर 1905 में ट्रीटी ऑफ पोर्ट्समथ साइन हुई। इस ट्रीटी में कोरिया पर जापानीज के राइट्स को रिकग्नाइज किया गया और पोर्ट आर्थर, डेलनी और उसके आसपास की टेरिटरीज को japan को सौंप दिया गया। russia को मंचूरिया भी छोड़कर जाना पड़ा, लेकिन japan गवर्नमेंट की फाइनेंशियल कॉम्पनसेशन की डिमांड को ग्रांट नहीं किया गया। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस वॉर के कॉन्सिक्वेंसेस और सिग्निफिकेंस के बारे में। कॉन्सिक्वेंसेस एंड सिग्निफिकेंस। दोस्तों, इस वॉर में दोनों ही साइड्स को हैवी लॉसेस हुए, जिसके चलते दोनों कंट्रीज में डोमेस्टिक अनरेस्ट होने लगा। japan में कई लोगों का मानना था कि पीस सेटलमेंट में उनको चीट किया गया और उनकी विक्ट्री का सही फल उन्हें नहीं मिला। कई दिनों तक राइट्स हुई और अथॉरिटीज को मार्शल लॉ लगाना पड़ा। दूसरी तरफ russia में डिफीट की न्यूज सुनकर पॉलिटिकल ऑपोजिशन को वहाँ की निरंकुश यानी ऑटोक्रेटिक रेजीम को क्रिटिसाइज करने का मौका मिल गया। ऑपोजिशन इस तरह के रेजीम की इनकॉम्पिटेंसी की बात करने लगा। मिलिट्री ह्यूमिलिएशन और इकोनॉमिक डिसरप्शन के कारण russia में डोमेस्टिक अनरेस्ट शुरू हो गया। ऊपर से जब रेजीम ने प्रोटेस्ट्स को सप्रेस करने की कोशिश की तो सोशल अनरेस्ट अपने पीक पर पहुँच गया। ऑपोजिशन की इन्हीं एक्टिविटीज के चलते russia में 1905 का रेवोल्यूशन हुआ। इस रेवोल्यूशन में liberals, socialists, workers, peasants, soldiers, ethnic minorities सभी russia की फर्स्ट पार्लियामेंट की डिमांड करने लगे। रूसो जापानीज वॉर के कुछ सिग्निफिकेंट इंटरनेशनल डायमेंशंस भी थे। पहला तो यह कि इस वॉर के बाद ईस्ट एशिया में बैलेंस ऑफ पावर चेंज हो गया और japan को अब ग्रेट पावर्स की लिस्ट में शामिल किया जाने लगा। दूसरा असर यह हुआ कि पूरे एशिया में एंटी इंपीरियलिस्ट्स को इस वॉर ने इंस्पायर किया।
एक एशियाटिक कंट्री ने एक यूरोपियन पावर को हराकर वेस्टर्न कंट्रीज के इल्यूजन को तोड़कर रख दिया और इससे इंस्पायर होकर एशिया की सभी कॉलोनीज के सामने यह मैसेज पहुंचा कि इंपीरियल पावर्स को डिफीट करना भी मुमकिन है और स्ट्रगल के लिए सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन की जरूरत थी। और इस तरह दोस्तों एक ऐसी रीजनल वॉर का अंत हुआ जिसका इंपैक्ट इंटरनेशनल था।